हेलो फ्रेंज वेल्कम बेक टो मैं चैनल और फ्रेंज आप सब कैसे हैं मुझे उम्मीद है कि आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे और हम भी आप लोगों के द्वाउं से ठीक हैं फ्रेंज आज में आप लोगों को मेरा डेलीलिस का गार्डेन टूर कराऊंगी मतलब मेरे प प्लांट आप लोग देख रहे हैं यह ग्राउंड में है तो हमें ग्राउंड में ग्रो करने के लिए कैसा सोयल बनाना चाहिए या फिर कुछ क्यार हमें लेना पड़ता है कि नहीं तो वह सारे डीटेल्स आज में इसी वीडियो में शेयर करूंगी और साथ में पॉर्ट मे बहुत आप लोगों को क्या टिप्स आज इसी वीडियो में भी मैं आप लोगों को बताऊंगी तो फ्रेंट इसलिए फीडियो पुरा एंट तक देखिएगा फ्रेंट्स यह जो वीडियो आभी देख रहे हैं यह वाला इन प्लांट का पहला फूल था देखिए उस दिन द डे लिली से वह हंही से बाल्ब प्ला क emine लगाया था और यह दिकिए यह सब आप लोगों के सामने ही इन सब का और ग्रो किया था मैंने लेकिन नहीं एस ऐलिए करीदा था कि यह सब और अलगम कालर में था और देखिए फिर यही कलर निकल गया है यह भी बहुत ही आच्छा कलर है लेकिन मेरे पास अल्रेडी बहुत चारे है यह सब आप लोगों को बाद में मैं दिखाऊंगी और यह दोनों में आभी तक फ्लावर इस्पाइक नहीं निकला है तो आप लोग वो वीडियो कोईल मेकसर शाहिए साथ में कैसे करके हमें बाल्ब को ग्रो करना सहिए लगाना से ओपी यह दिखिया यह सेकेंड का वीडियो है तो यह उस दिन भी देखिए बहुत चारे फोल उस तिन खिला था चार-पांच इस यह वाला में और बहुत चारे जगा पे मेरा यह डेली ल अच्छा बरासा इसका निकले गाए और यह वाला फूल खिलते वाक्त आप लोगों के साथ इन प्लांट का कॉंप्लीट क्या रिंग शेयर किया था देखिए और फ्रेंट्स इसका मैंने लास्ट यार जून जुलाई महीने में कहीं से प्लांट उठा के लागाया था फिर बा फ्रेंट्स स्टक परिणां भंच के लिए भूंदन ऐसे दीन चाल्ट साथ आहिने का सनुन हमेद मेर घ्री को रही करन के लिए नहीं का संहें यह कैने मेरी कोई भी चिर को तो आपका प्लांट बहुत ही आच्छा और हेल्दी रहेगा और फूल भी बहुत ही आच्छा है और हेल्दी फूल खिलेंगे तब तो आप ग्राउंट में भी थोड़ा बहुत डाल सकते हैं लेकिन मेरे पास तो बहुत चारे हैं मैं ऐसे ही लागा देती हूं तो अगर आप क वह सारे और बहुत ही बड़ा साईजिकाल निकला है इसलिय kehle A अधल ऑघ्र हमेंगर में पना पड़ता है कि नहीं फ्रेंस ज्य और अगर आपका कीचेन वेस्ट से जो लिक्विट फार्टिलाइजर हम बनाते हैं वह आप डाल सकते हैं वह पहने कभी कभार दो तीन बार शायद डाला था पूरा सीजन मिला के तो आप भी डाल सकते हैं बहुत ही आद रहेगा फ्रेंट्स देखिए यह वाला यह चार प्लांटिया प बहुत ही बड़ा है लेकिन के मेरा पे उतना नहीं लग रहा है लेकिन बहुत ही बड़ा साइस है वह सबसे डाबल जैसा ऐसा लगता है बहुत ही सुंदर कलर है इन सब का और अब हम बात करते हैं पॉट में लगाने के लिए फार्टिलाइजर तो हम मैंने अल्रेडी आप लोगों के साथ शेयर किया है उस वीडियो में एक्टम कंप्लेट के आरिंग वह वीडियो आप चुरूर सेख किजिएगा और पॉट में आप एनपीके लिक्विट बनाके 15 डेस के अंदर अंदर आपको डालना है तो बहुत ही अच्छे से फूल खिल जाएगा तो इसलिए हमें सेम रिशियो का एनपीके एक चमज एक लिटर पानी में अच्छे से खोल के ब्लांट्स में डालना है प्लांट्स का जो सोईल मीडिया है उहां पे तो टेन टू फिप्टीन डेस के अंदर अंदर डालना है एक काप या फिर देर कप भी आप डाल सकते है तो ऐसा ही करक कर सकते हैं और कोई भी लीकूइट फार्टिलाइजर आप इन प्लांट्स को दे सकते हैं देखे फ्रेंट्स यह यह भी मेरे ग्राउंड में देखिए इस साइट का है देखिए जो मेरा क्लाइम बिंग रोज है यहां पे तो उसके नीचे है यह यह तो पहले ही एक टेर मही पहले ही खिल गया था वो जो सिंगल पैटल्स वाला और यहां पे भी बहुत चारे है तो ऐसे ही करके रोज खिल रहे हैं तो फ्रेंट्स अभी हम बात करते हैं इन सब को और क्या-क्या क्यार लेना है आप पिस्टिसाइट का स्प्रे कि जिएगा पॉर्ट में तो आपको कर नहीं करना है तो वह भी 15 डेस के अंदर अंदर आप कर सकते हैं तो कोई भी किरा बगेरा विंट कम आते हैं प्लांट्स में और जो पीजट बगेरा भी नहीं लगता है इसलिए लेकिन ग्राउंड में ग्रो करने के लिए हमें कोई भी पेस्टिसाइट फांगिसाइड यह स जब आप देखें प्लांट्स में किराब अगेरा लाग जाए तो आप पेस्टिसाइट का स्प्रे कर सकते हैं फ्रेंज देखिए यह सारे फूल जो आप लोगा भी देख रहे हैं इनमें मैंने जब पाल्प को ग्रो किया था तो पॉम्पोस्ट डाल के ग्रो किया था और इ प्लांट्स को हमें ठूब कितना देना है फ्रेंज देखिए मेरे यह जितना भी फूल अभी देखरह है यह से अप में दीन भर्पा ढम ग्र हुआ था लेकिन मेरे क्लाइमबिंग रोज के नीचे जितना भी प्लान्स है यह है वो सारे प्लांस इन सब में आभी आपी फूल खिलना शुरू हो गया और इहां पर युब Woah को सान के ही थोरा सा एक दो घंटे का थूप मिलता है और दीन भर में थोरा सा भी थूप नहीं मिलता है फिर भी बहुत याच्छे से फ्लावरिंग शुरू हो गया है और ये वाला में भी इतना थूप नहीं मिलता है इसके उपोर में बहुत ही बड़ा एक पेर है तो इसलिए मैंने बोला कि अगर ground में आपकर करते हैं तो एक गणटे का थूप मिलने से हुए भी बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं तो ऐसे करके आप थूप देना है इन प्लांस को और ये दिखिये ये आज का वीडियो है और अभी इन प्लांट में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग शुरू हुआ है यहां पे तो थूपी नहीं आता है मैंने बोल ही दिया बस एक दो घंटे का थूपी वह भी स्थान के आते हैं तो आभी हम बात करते हैं ग्राउंड में अगर ग्रो करते हैं तो पानी कितना देना है तो पानी भी हमें जब आप द सब्सक्रा जाएं जाता है नहीं है तो दा लोगा लगा चुछ universes शुरू हो जाते हैं तो इसलिए पानी देने का यह जोरधी नहीं पंड़त आ अब आपको कम से कम दो तीर घंटे का दूब करना आए और पानी आप को देखके देना है जब आप देखे ओपर का मिट्टी सूग ए तब आपको पानी देना है प्लांट में और मैंने उसके ओपर दो अल्रेडी पॉर्ट में ग्रो करने के लिए कम्प्लीट के यारिंग मैंने द्स्क्रिप्टि्प्टिं में दे रखा है आप चाल की सेख कर सकते हैं और ऐसा लोग भी ऐसा ही करके क्यार किजिएगा आप लोगों का प्लांट में भी ऐसा ही करके फ्लावरिंग करेगा तो फ्रेंज आज के लिए इतना ही थेंक्यू सो